ओम श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय। ओम श्री हरि श्री सनकादि जी की जय। आज हम आपको श्री सनकादि जी के बारे में बताएँगे। भारत के महान संत श्री सनकादि जी, सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार और सनत सुजात, ये पाँचों ही ब्रह्मा के मानस पुत्र हैं। कहीं कहीं सनत कुमार और सन सुजात को एक मानकर चार ही कहा गया है। कहते हैं कि जब ब्रह्मा से पाँच पर्वों वाली अविद्या दूर हो गई, तब ब्रह्मा ने अपनी शक्ति के साथ निर्मल अंतःकरण होकर इनकी सृष्टि की। ब्राह्मी शक्ति ने इन्हें संपूर्ण विद्या, उपासना पद्धति और तत्व ज्ञान का उपदेश किया। इन सब के अध्ययन, तपस्याशील स्वभाव एक से एक है। इनमें शत्रु, मित्र तथा उदासानी के प्रति भेद दृष्टि नहीं है। सर्वदा पाँच वर्ष की अवस्था वाले बालकों की भांति ही ये विचरते रहते हैं। संसार के द्वंद्व इनका स्पर्श नहीं कर पाते हैं। रात दिन भगवान श्री कृष्ण के नाम का जाप किया करते हैं। हरि शरणम मंत्र तो इनके श्वासों छदासके के साथ साथ चलता रहता है। इसी से ये सदा बाल रूप रहते हैं। इन्हें भगवान की लीला सुधा पान करने में इतना आनंद आता है कि प्रायः शेष नाग के पास जाकर पूछ पूछ कर उसका रसास्वादन करते रहते हैं। इनका एक क्षण भी भगवान के चिंतन बिना नहीं बीतता। ये सर्वदा ब्रह्मानंद में मग्न रहते हैं। इनके उपदेशों से अनेकों व्यक्तियों का कल्याण साधन हुआ है। इन्होंने सुखदेव और भीष्म को आध्यात्म विद्या का उपदेश, सतुपदेश प्रदान किया है। महाराज पृथुन ने जो कि भगवान के एक अंशावतार हैं, इनसे ही भागवत स्वपदेश ग्रहण किया।
इन्होंने प्रलय के कारण पहले कल्प के भूले हुए ज्ञान का ऋषि योग के प्रति उपदेश किया। महाभारत में सन संतजु जात मुनि ने धृतराष्ट्र को बहुत सुंदर उपदेश दिए हैं। उद्योग पर्व का एक महत्वपूर्ण अंश ही सन सत जातीय के नाम से प्रसिद्ध है। इन, इस सन संतु जातीय पर भगवान श्री शंकराचार्य कृत एक संस्कृत भाष्य भी है। कभी कभी ये लोग स्वयं परस्पर परस्पर भगवाचार्य किया करते थे। किसी एक को वक्ता बना लेते और दूसरे सब श्रोता बनते। इस प्रकार बड़े मर्म की बातें होती थी। श्री भागवत की वेद स्तुति एक ऐसे ही अवसर पर कही गई है। श्री सनंद जी ने प्रवचन कर बनाकर बाकी लोग श्रोता बन गए। इस प्रकार एक बड़े जटिल प्रश्न का उत्तर संसार को मिल गया कि वेदों में भगवान का वर्णन किस प्रकार होता है। भगवान से अतिरिक्त वस्तुत्व का निषेध करते हुए वेद अंत में किस प्रकार भगवान में परिसमाप्त होते हैं। इस उपदेश में इस बात का अत्यंत विशद वर्णन हुआ है। भगवान के भक्तों, जीवन मुक्तों, सिद्ध संतों में संसार के कुलुषित विकार, काम, क्रोधादि होते ही नहीं, न हो सकते हैं। फिर भी कभी-कभी संतों के जीवन में भी भगवत इच्छा से लीला रूप में यह बात देखी जाती है। देखने वाले लोग अपने कुलुषित हृदय के कारण भ्रमवश महात्माओं की लीलाओं को न समझकर उनमें काम क्रोध की कल्पना कर बैठते हैं। उनकी इन लीलाओं के द्वारा जगत की हानि न होकर लाभ ही होता है। इनके संबंध में भी पुराणों में एक ही प्रसंग का वर्णन आता है। एक बार इन लोगों ने वैकुंठ की यात्रा की। इन्हें पाँच वर्ष के नग्न बालक के रूप में देखकर वहाँ के द्वारपालों जय और विजय ने रोक दिया। इस पर इन्होंने डांटते हुए कहा, भगवान के नित्य धाम सत्य के साम्राज्य में यह विषमता उचित नहीं है। तुम दोनों के मन में कुछ गर्व और कपट अवश्य आ गया है, नहीं तो भगवान के सबके लिए खुले हुए हैं। समधाम में भला यह कैसे हो सकता है? तुम हम पर शंका कर रहे हो।
इस एक रस धाम में तुम दोनों ने पेट के क होने वाले संसारिक भेदभाव का स्थान दिया है, इसीलिए शीघ्र ही यहाँ से गिर जाओ। यद्यपि संतों में इस प्रकार का आवेश होना असंभव है, फिर भी भगवान की ऐसी ही इच्छा थी। वे इन्हीं मुनियों को निमित्त बनाकर जगत में आना चाहते थे। कहा तो उनका स्थान और दर्शन इन मुनियों के लिए भी अगम्य था, और कहाँ वे बंदर भालू आदि के लिए भी सुलभ हो गए। भगवान गांव के ग्वालों को बीच तक में आ गए। इन मुनियों को निमित्त बनाकर अपने को सुलभ कर दिया। भगवान ने स्वयं आकर इनकी स्तुति की, ब्राह्मणों की महिमा गाई, प्रसन्नता प्रकट की। तब इन्होंने मुस्कुराते हुए स्वरस में कहा, प्रभु, हमें तो उचित अनुचित कुछ जान नहीं पड़ता। इस अपराध के बदले आपकी जो इच्छा हो वही दंड दे दो। हमें सहर्ष सिरोधार्य है। भगवान मुस्कुराने ते हुए कहा, तुम्हारा कोई दोष नहीं वत्स, यह तो मेरी ही इच्छा थी, मैंने पहले ही सोच रखा था। भगवान की प्रेम भरी गंभीर वाणी सुनकर सब के सब भगवान की प्रदक्षिणा नमस्कार करके आज्ञा पाकर उनके गुण गाते हुए स्वच्छंद विचरण करने लगे। जगपि ये सनकादिक सब के सब नित्य सिद्ध और निरंतर परमार्थ निष्ठ है। तथापि संसार में गुरु शिष्य परंपरा के संस्थापक स्थापना के लिए क्रमशः बड़े भाइयों को छोटे ने गुरु के रूप में माना था। विधिवत उनसे दीक्षा लेकर श्रवण मनन आदि किया। आज भी वे ही कही गुप्त स्वरूप से विचरण करते होंगे। संभव है कहीं हमारे पास ही हो, परंतु हमारा ऐसा सौभाग्य कहाँ उनके दर्शन से अपना जन्म सफल कर सके। उनकी कृपा ही वांछनीय है। उनकी कृपा ही जन्म जन्म का तत्पश्चात फल है। हरिओम तत्सत, हरिओम तत्सत, ओम।